गर्मी के बचाओ के लिए बहुत कुछ शिराम लदा को दिया जाता है जिसे भोग लगने के लिए इसमिनागेर के पानी है उसके बाद लसी है दही है दही जियत दिया जाता है कि भगवान को जो भोग लगे गर्मी में वो इसकी प्रकार के इसका प्रभावन में पड़े जो जो ठंड बस तो है, भोग लगाने के वो गर्मी में दिया जाता है, जो गर्म बस तो है, ठंडी में दिया जाता है, इसी प्रकार की है, उनकी बवस्ता है, गर्मी के बचाओ के लिए बहुत कुछ राम लदा को दिया जाता है, जिसे भोग लगने के लिए, इसमिन नागेर के पानी है उसके बाद लसी है दही है और इसी प्रकार से ठंदही है यह सब सको दिया जाता है दही दिया जाता है कि भगवान को जो भोग लगे गर्वी में वो इसका प्रभाव में पड़े कपड़े में परवर्तन किया जाता है उसके बाद आरती जो होती हो सीतल आरती फूल क परोगे किया जाती है, यह हर मवस्पाराना कजिए हुआ ही जाता है, जिसे कि बालती रूप में राम है, राम दी के लिए कोई भी नijnसी में परशाद में ना इनसी में भोग में और ने और ब्यूस्थायों में कोई गर्वरी हो, इस लिए यह सबकुछ गर्मी में दिया जाता है। नहीं थंदी में दूसर है। ठंदी में बस्ता है अपना अलग अलग है। तो गर्मी के लिए है कि गर्मी जो ठंद बस्तु है, बहुं लगाने के वो गर्मी में दिया जाता है। वो ठंडी में दिया जाता है, इसी परकार की है, वो फिर में वस्ता है.